हेलो फ्रेंड्स मैं आपके लिए लाई हूँ जनरल नॉलेज के कुछ महतोपूर्ण कोश्चन आंसर जो आपके SSECGL एवं अन्य कॉम्पेटिटिव एक्जाम्स के लिए बहुत ही महतोपूर्ण है दोस्तों हमारा पहला कोश्चन है सबसे कम घनत्व किस ग्रहका है एवं इसका आंसर है शनी ग्रहका हमारा नेक्स्ट कोश्चन है एक कारद्वारा तै की गई दूरू को किस से मापा जाता है एवं इसका आंसर है ओडो मीटर हमारा नेक्स्ट कोशन है पूरी एक रितू तक खेत को खाली चोड़नी की प्रक्रिया क्या कहलाते हैं हमारा नेक्स्ट कोशन है स्कूटर के साइड मीटर में सभी वस्तुओं की छवी कैसे दिखाए देते हैं और इसका अंसर है वस्तुओं की तुलना में उनसे छूटी. मारा next question है, वह सुरक्षिक त्रेटर, जहां जान्वर बिना किसी बाधा अपने प्राकरितिक निवासतान में रहते हैं, क्या क्या कहलाते हैं, और में इसका अंसर है अभ्यारण. नेक्स्ट कोश्टन दूरी कौन सी राशी है एवम इसका आंसर है अधिश राशी नेक्स्ट कोश्टन है तापमान की SI क्या है एवम इसका आंसर है केल्विन तापमान की SI केल्विन है मार नेक्स्ट कोशन मुरिदा अपर्दन को रोकनी की सर्वोच विधी कौन सी है? वन रोपन मुरिदा अपर्दन को रोकनी की सर्वोच विधी है मार नेक्स्ट कोशन है संक्षारन रोकने के लिए लोहे के पाइप और सीटो पर जिंक धातु की कोटिंग की जाती है यह प्रक्रिया क्या कहलाती है यह प्रक्रिया जस्तिकरन कहलाती है मारा नेक्स्ट कोशन है भोजन संग्रहित किये जाने वाले लोहे के डिब्बे को तीन से विदूतिये लेपित किया जाता है क्योंकि तीन लोहे की तुलना में कम अभिक्रियाशिल है और भोजन को खराब होने से बचाता है मारा next question है परिपत किसे कहते हैं इसका answer है बिजली के प्रवा के पूरे पत को परिपत कहते हैं मारा next question है यदि हम नौकायान बंद कर दें तो नाव स्तिर अवस्ता पर आ जाती है। वस्तुओं की गती अवस्ता को बदलने के लिए कौन सा बल उत्तरदाई है। यदि पैकेट फूला तो उसे खाए या पीए नहीं वह प्रक्रिया जो पैकेट को फूलाती है। पसंद आया हो तो क्रिपिया इसे लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।